Welcome you all to Study IQ. मेरा नाम है अमित किलोर और मैं आप लोगों के लिए internal security का ये कोर्स लेकर आ रहा हूँ, IB ACIO और यूपीएससी और जो दूसरे कॉम्पिटिटिव exam है जिनमें internal security एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज हम internal security में Jammu and Kashmir Militancy के बारे में पढ़ेंगे। हम पहले तीन लेक्चरों में ये डिस्कस कर चुके हैं कि भारत में जो टेररिज्म है वो चार तरीके से क्लासीफाई किया जाता है। एक तो हिंटरलैंड टेररिज्म, भारत के अंदरूनी हिस्सों में जो रैंडम जगहों पर कई बार बॉम्ब ब्लास्ट हो जाते हैं अलग-अलग टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से, जिसे हिंटरलैंड टेररिज्म कहा जाता है। और तीन आतंकवाद की स्पेसिफिक प्रॉब्लम है भारत में, एक है Jammu and Kashmir Militancy की, दूसरा है नॉर्थ ईस्ट के जो कुछ राज्य हैं उनमें इंसर्जेंसी की, और ती, तीसरा है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म की, यानी कि नक्सलिस्ट की जो प्रॉब्लम है। हम लेक्चर नंबर थ्री में हिंटरलैंड टेररिज्म के बारे में बात कर चुके हैं। आज हम Jammu and Kashmir Militancy के बारे में बात करेंगे। Jammu and Kashmir Militancy एक बहुत ही यूनिक हिस्टोरिकल सर्कमस्टेंसेस की वजह से है। ये हमारे आईबी के exam में एसे के तौर पर पूछी जा सकती है, इंटरव्यू में भी आपसे आप, आपसे इससे संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, और मोर इंपॉर्टेंटली जो टीयर वन exam है जिसमें एमसीक्यू में General Studies का जो पोर्शन है उसमें भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर हम, जिसमें Jammu and Kashmir Militancy पे थोड़ा सा फोकस होगा। ये जो लेक्चर है ये आप लोगों के लिए हर किसी exam के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, बल्कि आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगी, क्योंकि आज मैं आपको बहुत ही सरल और संक्षिप्त में Jammu and Kashmir के इतिहास के बारे में बताऊंगा। Jammu and Kashmir की जो न्यूज है हम रेगुलरली सुनते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, हमें कुछ ना कुछ उनके बारे में पता भी है। आज आपको पता चलेगा कि बेसिकली यार ये सिचुएशन क्रिएट कैसे हुई है। ठीक है, Jammu and Kashmir के लिए मैं आपको पहले एक बार थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देता हूं। कश्मीर की कहानी शुरुआत कहां से होती है, कैसे होती है, क्या रीजन है कि आज हम कश्मीर में इस सिचुएशंस पर पहुंचे। पिछले सत्तर सालों में क्या वो यूनिक सर्कमस्टेंसेस थे जिसकी वजह से कश्मीर की जो आज प्रेजेंट सिचुएशन है वो वहां पर पहुंच गई। कश्मीर की कहानी स्टार्ट होती है अप्रॉक्सीमेटली 1850 के करीब। ठीक है, 1850 के करीब में कश्मीर एक टेरिटोरियल राज्य बनकर उभरा था। उससे पहले कश्मीर का जो प्रेजेंट सिचुएशन है वो बिल्कुल कंप्लीटली डिफरेंट थी। 1850 के करीब में, यानी भारत का जो पहला स्वतंत्रता संग्राम था, लक्ष्मीबाई मंगल पांडे वाला, अठारह सौ सत्तावन में जो लड़ा गया था, उससे अराउंड एंड अराउंड 10 साल के करीब पहले कश्मीर प्रेजेंटली अपनी सिचुएशन में आया था। उसके बारे में पढ़ते हैं। ये कश्मीर का पुरा, पुराना थोड़ा मैप है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं 1846 से उन्नीस सौ बावन। 1846 से उन्नीस सौ बावन में जो कश्मीर था एक राज्य था, प्रिंसली स्टेट था, यानी कि इंडिपेंडेंट राजा इस पर राज करते थे, ब्रिटिशर्स डायरेक्टली इसके ऊपर राज नहीं करते थे, यानी कि Jammu and Kashmir ब्रिटिश राज का हिस्सा नहीं था, परंतु इसने ब्रिटिश राज का स्वामित्व माना हुआ था, सुजरनिटी कहते हैं उसको। देखिए सुजर्निटी। जो पूरा का पूरा आप भारत का नक्शा देखते हैं, भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश, ये सारा का सारा जो नक्शा है इसके अंदर कुछ टेरिटरीज ब्रिटिश राज के अंदर डायरेक्टली आती थी और कुछ इंडिपेंडेंट राजा थे जिन्हें प्रिंसली स्टेट कहा जाता है। वो प्रिंसली स्टेट ब्रिटिश की सुजर्निटी मानते थे, यानी स्वामित्व मानते थे, उनको टैक्सेशन देते थे। हावेवर जो उसका पॉलिटिकल और डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन था वो उन राजाओं के द्वारा चलाया जाता था। Jammu and Kashmir 100 सालों तक उसी प्रकार की एक प्रिंसली स्टेट थी। 1846 में गुलाब सिंह नाम के एक राजपूत थे जिन्होंने बेसिकली कश्मीर का फाउंडर कहा जाता है, वो कश्मीर के पहले राजा थे। गुलाब सिंह के बारे में मैं आपको छोटी सी स्टोरी बताता हूं। ये गुलाब सिंह की कोई बड़ी पुरानी सी चित्र है। हमें ये जानना, सिंपल सा इतना ही जानना जरूरी है, इतना ही जानना संक्षिप्त में काम आ जाएगा आपके, कि 1846 से 1952 तक, यानी कि आजादी तक, भारत की आजादी तक, कश्मीर डोगरा राजपूत डायनेस्टी के द्वारा रूल किया जाता था। इसमें दो राजाओं के नाम आप याद रखेंगे। सबसे पहले हो गया गुलाब सिंह, यानी founder of the present day Kashmir, ठीक है। उसके बाद दो दूसरे हैं हरि सिंह, उनके बारे में बात करेंगे। अब गुलाब सिंह के बारे में समझते हैं। गुलाब सिंह महाराजा रंजीत सिंह, महाराजा रंजीत सिंह जो कि उस समय पंजाब का जो पूरा का पूरा एरिया था उसके महाराज थे, उनके एक नोबल थे, एक जनरल थे, बेसिकली, अ, सेनापति मान लीजिए आप, उनके एक सेनापति हुआ करते थे और काफी खास सेनापति थे। महाराजा रंजीत सिंह ने गुलाब सिंह को जम्मू का राजा घोषित कर दिया, ठीक है। उनकी आर्मी में है, वो एक मिलिट्री जनरल हैं, एक नोबल हैं, एक बेसिकली सेनापति के रूप में हैं, और वो बहुत अच्छे, अ, उनके क्या नाम है, महाराजा रंजीत सिंह के काफ़ी खास और काफ़ी विश्वास वाले लोग थे। तो उन्होंने उसको जम्मू का जो एरिया था, जो उस समय महाराजा रंजीत सिंह के अंडर आता था, उनको उनका राजा घोषित कर दिया गया। अब महाराजा रंजीत सिंह की मृत्यु के बाद ब्रिटिशर्स के दिमाग में प्लान आया कि जो सिख राज्य हैं उनको भी हड़प लेना चाहिए, उन पर भी कब्जा कर लेना चाहिए। ऐसे में होती है पहली एंग्लो सिख वॉर। ये पहली जो एंग्लो सिख वॉर हुई है, इसमें ब्रिटिशर्स सिख राज्यों पर कब्जा कर लेते हैं। गुलाब सिंह जो कि जम्मू के राजा थे, इसमें ब्रिटिशर्स का ही साथ देते हैं, ब्रिटिशर्स के साथ रहते हैं। इस लड़ाई के खत्म होने पर, पहली ब्रिटिश एंग्लो वॉर खत्म होने के ऊपर, एंग्लो और सिख वॉर खत्म होने के ऊपर एक ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन होती है, जिसमें कश्मीर पूरा का पूरा गुलाब सिंह जी को दे दिया जाता है 75 लाख रुपए की पेमेंट के ऊपर। तो सिंपल सा सरल सा कॉन्सेप्ट ये है कि कश्मीर बना है 1846 में ट्रीटी ऑफ अमृतसर से।
ट्रीटी ऑफ अमृतसर से। ट्रीटी ऑफ अमृतसर कब साइन हुई? जब पहली फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर हुई थी, यानी अंग्रेजों और सिखों के बीच में जो पहली लड़ाई हुई थी उसमें finally treaty of Amritsar sign की गई थी। उसके अनुसार जो जम्मू एंड कश्मीर का जो एरिया था वो राजा गुलाब सिंह को दे दिया जाता है 1846 के अंदर। तब से लेके अगले 100 सालों तक करीब करीब ये कश्मीर का जो पूरा का पूरा एरिया है वो डोगरा राजपूत डायनेस्टी के द्वारा रूल किया जाता है। ये हमारी 100 साल की कहानी के लिए इतना ही जानना जरूरी है, क्योंकि उसके बाद इसके अंदर कोई और खास मेजर डेवलपमेंट नहीं होती है। उस समय अठारह सौ सत-, अठारह सौ छियालीस से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक, अ, ब्रिटिशर्स, अ, राज भारत की धरती पर था, और उस समय जो जम्मू एंड कश्मीर था एक प्रिंसली स्टेट की तरह, भारत की एक सब one of the biggest princely state की तरह कंटिन्यू रहता है राजा गुलाब सिंह। याद रखिएगा इस बारे में। अब आ जाते हैं हम जो मेजर जो सर्कमस्टेंसेस आज के प्रेजेंट सर्कमस्टेंसेस हैं वो क्रिएट कैसे होना स्टार्ट करते हैं। भारत का नक्शा इंडिपेंडेंस के करीब यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के समय कुछ कुछ ऐसा दिखता था। ठीक है, कई बार हमें इमेजिन करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, but try to look at it. देखिए जो पूरा का पूरा है इसमें पाकिस्तान का जो आज का प्रेजेंट डे पाकिस्तान है उसका भी हिस्सा है और बांग्लादेश का भी हिस्सा है। अब इसे नोटिस कीजिए आप कुछ कुछ पहचानने के, जितने भी रेड में ये मार्क्ड हैं, जो ये रेड है ये था ब्रिटिशर्स, इस पर ब्रिटिशर्स डायरेक्ट राज किया करते थे। ठीक है, और जितने भी येलो हैं ये थे प्रिंसली स्टेट। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अगर 13 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देखते तो कुछ कुछ ऐसा मैप था, या फिर आप सपोज कीजिए 1945 के बारे में इमेजिन करते हैं, अगर आप 1945 में भारत के अंदर जाते हैं तो आपको कुछ कुछ ऐसा दिखेगा कि ये लाल एरिया है ये ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स के द्वारा एडमिनिस्टर किया जा रहा है, और जितना भी येलो एरिया है इसके इंडिपेंडेंट प्रिंसली स्टेट है। कहने का मतलब है कि ब्रिटिशर्स को वो अपना स्वामित्व मानते हैं, उनको टैक्सेशन भी देते हैं, पर दिन ब दिन की जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज हैं, वो एक इंडिपेंडेंट राजा के द्वारा, महाराजाओं के द्वारा चलाई जाती थी। ये, अ, आप अगर इसमें देखेंगे तो ब्रिटिश प्रोविंस में टोटल जो पॉपुलेशन थी वो अप्रॉक्सीमेटली 29 करोड़ के करीब थी, और जो प्रिंसली स्टेट थे उसमें कम से कम 8.8 करोड़ के करीब की पॉपुलेशन हुआ करती थी। ऐसे में जो टोटल पॉपुलेशन भारत की आज़ादी के समय है 38 करोड़ है, आज ये बढ़कर 138 करोड़ हो चुकी है ऑलमोस्ट, राइट। अब उन्नीस सौ सैंतालीस में एक बार जम्मू एंड कश्मीर की तरफ भी देखते हैं, क्योंकि आज हमें जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी के बारे में जानना है, तो हम देखते हैं कि आखिर सिचुएशन क्या थी। जम्मू एंड कश्मीर एक बहुत ही यूनिक सिचुएशन पे था। आपने देखा कि किस प्रकार से डोगरा राजपूत डायनेस्टी जो है वो 1846 से जम्मू एंड कश्मीर पर राज कर रही है, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर की जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन थी, यानी 75% से ऊपर की पॉपुलेशन थी, वो थी मुस्लिम, और, अ, बेसिकली 20-25% बेसिकली हिंदू थी, and then there were some Buddhist also, और जो बाकी माइनॉरिटी पॉपुलेशन है। उस समय उन्नीस सौ सैंतालीस में कश्मीर टोटल मेजर 5 भागों में बांटा हुआ है। ठीक है, सबसे पहला है एक प्रोविंस ऑफ जम्मू, जो ये जम्मू का प्रोविंस है, इसका बॉर्डर पंजाब के साथ लगता है, और ये था एक हिंदू मेजॉरिटी एरिया, यानी कि हिंदू यहां पर मेजॉरिटी, मेजॉरिटी में थे।
दूसरा उसके ऊपर ही है कश्मीर वैली। वैली यानी कि एक घाटी है, वो एक पहाड़ों से घिरी हुई घाटी है कश्मीर। ये एक मुस्लिम डोमिनेटेड या मुस्लिम मेजोरिटी एरिया था। ऑब्वियसली यहां पर भी एक्चुअली में हिंदू रहते थे, कश्मीरी पंडित भी यहां पर काफी सारे थे, लेकिन in general Muslim majority area था। इसके साथ साथ जो पूर्वी कश्मीर था उसका एरिया था लद्दाख का। लद्दाख का एरिया में बुद्धिज्म मेजोरिटी का एरिया है ये, बुद्धिस्ट मेजोरिटी, और शिया मुस्लिम भी यहां पर पॉपुलेशन में पाए जाते थे। ये तीन मेजर आप देखिए कि जो एथनिसिटी किस प्रकार से डिवाइडेड है कश्मीर में उन्नीस सौ सैंतालीस के करीब। Jammu and Kashmir के, Jammu and Kashmir में जम्मू में जो पार्ट है वो बेसिकली हिंदू मेजोरिटी का है, कश्मीर जो है वो मुस्लिम मेजोरिटी का है, और लद्दाख जो है वो बुद्धिस्ट मेजोरिटी का है, और वहां पर कुछ शिया मुस्लिम भी है। ओवरऑल जब हम देखेंगे तो पिछहत्तर प्रतिशत पॉपुलेशन जो है वो मुस्लिम्स की मेजोरिटी है। इसके साथ साथ दो और एरिया थे, एक तो गिलगिट और एक बाल्टिस्तान। ये स्पार्सली पॉपुलेटेड थे, यहाँ पे बहुत ज्यादा पॉपुलेशन नहीं थी, परंतु क्योंकि ये डायरेक्ट अफगानिस्तान से और यूएसएसआर से टच होते थे, क्लोज थे, यूएसएसआर से डायरेक्टली टच नहीं हो रहे, परंतु अफगानिस्तान से डायरेक्ट बॉर्डर टच था और यूएसएसआर इनके काफी करीब था, तो इसकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस बहुत ही ज्यादा थी। ठीक है, अब आप जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिशर्स ने निर्णय लिया कि ये जो पूरा का पूरा देश है इसको दो भागों में बांट दिया जाएगा और वो आ, उनको फ्री कर देंगे और यहां से चले जाएंगे। इस पूरे एरिया को दो भागों में बांटने का निर्णय लिया गया। निर्णय का जो डिवीजन का जो बेसिस था वो धर्म था। ऐसा मान, ऐसा डिसाइड किया गया कि जो मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज हैं वो एक देश बना दिए जाएंगे और जो बाकी हिंदू मेजॉरिटी एरियाज हैं वो दूसरे देश में कन्वर्ट कर दिए जाएंगे। और वैसे भी उसके साथ साथ ये भी कहा गया, परंतु जो जिसको अगर किसी नागरिक को वहीं पर रहना है जिस भी देश में है तो वो वहां पर भी रह सकता है, उस पर कोई मनाही नहीं है। अब देखिए इस मैप को इंटरेस्टिंगली देखिए, पहले बंगाल अगर आप देखेंगे, आज़ादी से पहले जो बंगाल जब भी कहा जाता है कि बंगाल में कोई प्रोटेस्ट हो रहा है, बंगाल में स्वदेशी मूवमेंट चल रही थी, तो उसके अंदर बांग्लादेश भी पूरा का पूरा पार्ट आता था। यानी आजकल जो बंगाल है, पश्चिम बंगाल जिसे कहा जाता है, वो एक बड़े बंगाल का पार्ट था जिसमें बांग्लादेश भी कंप्लीटली इंक्लूडेड था। सेंट्रल प्रोविंस, मध्य प्रदेश जो था उसको सेंट्रल प्रोविंस कहा जाता था। पूरा का पूरा एरिया मद्रास, बॉम्बे, यानी कि आज जो सिर्फ शहर है वो पूरे के पूरे एक ब्रिटिश राज्य में एक प्रोविंस थे। बॉम्बे बाद में महाराष्ट्र बन गया और सिर्फ एक सिटी का बॉम्बे नाम रह, रह गया। यहां पर देखिए दिल्ली है, पंजाब का पूरा नक्शा देखने की कोशिश कीजिए कि पंजाब बहुत सारा आज अभी अब प्रेजेंट डे पाकिस्तान में भी है, बलोचिस्तान, सिंध, ये सारे के सारे जो एरिया थे उसको ब्रिटिश राज किया करते थे और बाकी सारे बीच में इसके इंडिपेंडेंट स्टेट्स थी। ये डिवाइड हो गया। अब देखो नई बात, अब यहां से समझना स्टार्ट करो, इधर से क्रिएट होती है Jammu and Kashmir की सबसे यूनिक सिचुएशन। उन्नीस सौ सैंतालीस में पूरे के पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट को दो भागों में विभाजन करने का निर्णय लिया गया। अब जो लाल एरिया थे वो तो ब्रिटिशर्स वाले एरिया थे, तो उनको तो उसमें ज्यादा कोई समस्या नहीं थी, लेकिन जो ये येलो एरिया है ये थे प्रिंसली स्टेट्स के द्वारा रूल्ड। अंग्रेजों ने कहा, ब्रिटिशर्स ने कहा कि जो भी राज्य जिस भी देश के साथ मिलना चाहता है वो मिल सकता है, ठीक है, कोई भी राज्य जिस भी देश के साथ मिलना चाहता है। अब ये राज्य किसी भी देश के साथ मिलने के लिए अलाउड था, बट अगर देखा जाए तो वो पूरा का पूरा चारों तरफ से भारत के नक्शे से ही, भारत के ही टेरिटरी से घिरा हुआ था। तो मोर और लेस जो ज्योग्राफिकल कंटिग्यूटी थी उसकी वजह से जो जिस भी ज्योग्राफी में आ रहा था वो राज्य उसी राज्य उसी देश में मिलता चला गया। सब हो गया। ऑलमोस्ट 500 से सारे के 500 से ज्यादा जो प्रिंसली स्टेट्स थी उनका निर्णय ले लिया गया कि कौन कौन से देश में जाएगा। सिर्फ तीन स्टेट्स थी जिसमें प्रॉब्लम आ गई, एक तो जूनागढ़ की थी, एक हैदराबाद की थी और सबसे बड़ी थी जम्मू एंड कश्मीर की प्रॉब्लम। अब जम्मू एंड कश्मीर में क्या हुआ, अब यहां बात करते हैं। अभी हमने बताया आपको कि 1846 से लेके राजपूत डोगरा डायनेस्टी कश्मीर के ऊपर राज करती है। उसी डोगरा डायनेस्टी गुलाब सिंह के आगे उनकी पीढ़ी के ही एक राजा है महाराजा हरि सिंह। तो भारत जब आजाद हो रहा है तो महाराजा हरि सिंह जम्मू एंड कश्मीर पर राज करते हैं, वो जम्मू एंड कश्मीर के राजा है। तो महाराजा हरि सिंह, ये महाराजा हरि सिंह है, इनको डिसीजन लेना था कि कश्मीर पाकिस्तान के साथ ऐड होए या फिर भारत के साथ ऐड होए। लेकिन अब ये एक दुविधा में फंस गए। क्या दुविधा? ये स्वयं एक हिंदू राजा हैं, लेकिन ये एक ऐसे राज्य पर राज करते हैं जहां पर मुस्लिम मेजॉरिटी है। मुस्लिम मेजॉरिटी होने की वजह से इनको लगता है कि ये पाकिस्तान के साथ चले जाएं, लेकिन पाकिस्तान डिक्लेयर्ड रिलीजियस स्टेट है, तो इनको इस बात का डर है कि जो बाकी 25% की माइनॉरिटी है उनके साथ गलत किया जा सकता है। अच्छा, उसके बाद जो ये हिंदू है, क्यों तो ये हिंदुस्तान के साथ जुड़ना चाहते हैं, परंतु इनको हिंदुस्तान के साथ जुड़ने में भी समस्या है, क्योंकि इनका फाइनली जो इनकी पर्सनैलिटी का एक मेजर ट्रेट डिस्कस किया जाता है इतिहास में, वो ये है कि ये निर्णय नहीं ले पाते थे। ही वॉज वेरी, हमेशा किसी जब भी बात आती थी इंपॉर्टेंट वाली तो असमंजस में फंस जाते थे और ये बेसिकली इधर उधर ये वैसिलेट करते रहे, ये निर्णय ही नहीं ले पाए कि पाकिस्तान के साथ जाना चाहिए या हिंदुस्तान के साथ जाना चाहिए। इनके ये ना निर्णय लेने वाली जो सिचुएशन है इसकी वजह से क्रिएट होती है कश्मीर की पहली प्रॉब्लम। ये ना निर्णय लेने वाले से बेसिकली कई बार पेपर भी खराब हो जाते हैं। याद रखिएगा कि डिसीजन मेकिंग एबिलिटी जो है वही आपको पेपर क्लियर कराने में हेल्प करती है। अब देखिए क्या होता है, हरि सिंह डिसीजन नहीं ले पा रहा है, तो इनके दिमाग में प्लान आता है कि मैं एक खुद स्वयं इंडिपेंडेंट न्यूट्रल स्टेट बनकर रहूंगा, एक अलग देश भारत और पाकिस्तान के बीच में न्यूट्रल। तो ये पाकिस्तान के साथ स्टैंड स्टिल अग्रीमेंट साइन कर लेते हैं। भारत के साथ भी करना चाहते हैं, लेकिन भारत ने बोला कि हम वेट एंड वॉच करेंगे, अभी हम आपके साथ नहीं करेंगे। स्टैंड स्टिल अग्रीमेंट का क्या मतलब है कि भाई वेट एंड वॉच मतलब आप जो ट्रेड है, जो मूवमेंट ऑफ पीपल है, जो ट्रेन्स हैं, जो और सारी काम जो चल रहे हैं, जो डिप्लोमेटिक वर्क है, उनको चलने दीजिए। अभी मुझे सोचने का समय चाहिए कि मैं आपके साथ मिलना चाहता हूं या नहीं मिलना चाहता हूं। तो पाकिस्तान के साथ उन्नीस सौ सैंतालीस में राजा हरि सिंह जम्मू एंड कश्मीर के जो हैं, उन्होंने एक स्टैंड स्टिल अग्रीमेंट साइन कर लिया। वो वही स्टैंड स्टिल अग्रीमेंट भारत के साथ भी साइन करना चाहते थे, परंतु भारत ने अभी किया नहीं था। ठीक है, अब इन द सेंस कि ये डिले करना चाहते थे इस डिसीजन को लेने के लिए कि पाकिस्तान के साथ जुड़ना है या भारत के साथ जुड़ना है। अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस आ जाता है। याद रखिए अगस्त में उन्नीस सौ सैंतालीस के भारत आजाद हो चुका है, पाकिस्तान भी आजाद हो चुका है। उनकी जो इंडिपेंडेंस डेट है वो है चौदह अगस्त, पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस डेट, और हमारी है पंद्रह अगस्त। भारत आजाद हो चुका है। जम्मू एंड कश्मीर ने अभी तक डिसीजन नहीं लिया है कि कौन से देश के साथ जुड़ना है। अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में आ जाइए, ठीक है, अगस्त चला गया, सितंबर, और अब आ गए अक्टूबर में। शेख अब्दुल्ला एक वाइड स्प्रेड एजिटेशन लीड कर रहे हैं कश्मीर में। लोगों, वो चाहते हैं कि बेसिकली लोगों को पावर दे दी जाए और राजा अपनी मोनार्की छोड़ दे। ये शेख अब्दुल्ला इंपॉर्टेंट है। शेख अब्दुल्ला इस समय ये उनके दादाजी हैं ओमर अब्दुल्ला के। ओमर अब्दुल्ला आपने सुना होगा, कभी उनके ट्वीट्स भी पढ़े होंगे, न्यूज़ पढ़ी होगी, वो जम्मू एंड कश्मीर के सबसे यंगेस्ट चीफ मिनिस्टर थे। ठीक है, ये शेख अब्दुल्ला उन्हीं के दादाजी हैं। शेख अब्दुल्ला अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में जम्मू एंड कश्मीर में एक मास एजिटेशन लीड कर रहे हैं कि भाई पावर जो है वो पीपल को दे दी जाए और मोनार्की को खत्म कर दिया जाए। इस समय जम्मू एंड कश्मीर के पाकिस्तान के साथ रिश्ते खराब हो गए और वो जो स्टैंड स्टिल अग्रीमेंट था पाकिस्तान ने उसको डिनाई करके एक पठान ट्राइब्समैन के द्वारा पाकिस्तान आर्मी के साथ कश्मीर को इन्वेड कर दिया। मतलब कश्मीर को डायरेक्टली पाकिस्तान ने आर्मी नहीं भेजी, परंतु कुछ ट्राइबल जो ट्राइब्समैन थे, जो पठान ट्राइब्समैन थे, उनको हेल्प लेके कश्मीर को इन्वेड कर दिया गया। This created a problem. अब देखो एक इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम, देखो क्या प्रॉब्लम हुई है। जब पाकिस्तान, जब जम्मू एंड कश्मीर को इन्वेड किया गया पठान ट्राइब्समैन के द्वारा, उस समय जम्मू एंड कश्मीर के राजा हरि सिंह ने भारत से मदद मांगी कि आप अपनी आर्मी भेज दीजिए, वरना ये रायट्स और मैसेकर कर रहे हैं, जीनोसाइड हो जाएगा। ठीक है, अब सवाल यह है कि अगर भारत जैसे ही अपनी आर्मी भेजेगा उस दे, उस राज्य में जो कि हमें एक्सीड नहीं किया हुआ है, पाकिस्तान भी सेम काम करेगा, पाकिस्तान भी अपनी आर्मी भेजेगा। This creates a unique problem. ध्यान से सुनो, जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आजाद हो जाता है तो, तो जो आर्मी थी उस समय, ब्रिटिश जो आर्मी, ब्रिटिश आर्मी थी, वो दो भागों में बांट दी गई थी, एक तो पाकिस्तान आर्मी के रूप में और एक इंडियन आर्मी के रूप में, दो भागों में बंट गई। परंतु आजादी के समय दोनों आर्मियों के जो कमांडर थे वो ब्रिटिशर्स थे।
दोनों आर्मियों के जो कमांडर थे वो ब्रिटिशर्स थे। अब अगर भारत अपनी आर्मी भेजता है और पाकिस्तान अपनी आर्मी भेज देता है तो this creates interesting problem for Britain. क्यों? क्योंकि दो आर्मी लड़ रही हैं और दोनों की दोनों आर्मी ब्रिटिशर्स के द्वारा ही लीड की जा रही हैं, यानी कि ब्रिटिशर्स जनरल ब्रिटिशर्स जनरल से ही लड़ रहे हैं। तो ये बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन हो गई। राजा हरि सिंह ने जब मदद मांगी भारत से कि अगर आपने आर्मी नहीं भेजी तो पूरे के पूरे कश्मीर में रायट्स हो जाएंगे, मैसाकर हो जाएगा, जीनोसाइड हो जाएगा, तब लॉर्ड माउंटबेटन और जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा कि जब तक आप instrument of accession and referendum, यानी कि बेसिकली एक कॉन्ट्रैक्ट की आप भारत के साथ सम्मिलित हो चुके हैं, सम्मिलित हो गए हैं, तब तक हम आर्मी लीगली नहीं भेज सकते हैं। जब सिचुएशन काफी बिगड़ी, महाराजा हरि सिंह ने 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को instrument of accession and referendum sign कर दिया, जिसमें सरल शब्दों में यह लिखा हुआ था कि जम्मू एंड कश्मीर का जो प्रिंसली स्टेट है, जो राज्य है, वो भारत के साथ सम्मिलित होना चाहता है। जब वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन हुआ तभी 24 घंटे के अंदर अंदर भारत ने अपनी आर्मी जम्मू एंड कश्मीर में भेजी और जो ये पठान ट्राइब्समैन थे और जो आर्मी, जो पाकिस्तान आर्मी के जो टैसिट सपोर्ट था, उनको वहां से बाहर खदेड़ा गया। लेकिन अभी भी कुछ सिचुएशन थोड़ी सी बिगड़ी हुई है, जरा उसको देखते हैं। अब देखिए, कश्मीर असीड्स टू इंडिया, ये न्यू दिल्ली में 28 अक्टूबर के अखबार में उन्नीस सौ सैंतालीस को छपा हुआ है, ठीक है। Plebiscite soon on rulers decision, Sheikh Abdullah to form interim government. Sheikh Abdullah याद रखिए कि उसी समय एक एजिटेशन लगा रहे हैं, एक मास एजिटेशन लगा रहे हैं कि भाई नई गवर्नमेंट बनाइए, पीपल्स गवर्नमेंट बननी चाहिए, जिसको शेख अब्दुल्ला इंटरिम गवर्नमेंट फोन करते हैं। And union troops rush to for protection of the state, यानी कि यही कंडीशन थी, इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन अगर साइन हो जाता है तो भारत अपनी आर्मी भेजकर प्रोटेक्ट करेगा कश्मीर के लोगों को। ये हो गई सिचुएशन। अब इस सिचुएशन में थोड़ी सी मिस्टेक होने वाली है, देखिए क्या क्या है। सबसे पहले कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ जो असेशन था, फोटो देखिए जवाहरलाल नेहरू जी है यहाँ पे, इंस्ट्रूमेंट ऑफ जो असेशन था उसमें यह लिखा हुआ था कि जम्मू एंड कश्मीर का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो सारा का सारा जम्मू एंड कश्मीर की ऑटोनॉमी बनी रहेगी। सिर्फ तीन चीजें याद रखेंगे, सिर्फ तीन चीजें केंद्र सरकार के पास होंगी, defence, foreign affairs and finance and communication. इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर का जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है उसके लिए केंद्र सरकार को राज्य सरकार से परमिशन लेनी जरूरी है, कंपलसरी है, ये लो, ठीक है। ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि जवाहरलाल नेहरू जी लोकतंत्र में विश्वास करते थे और वो चाहते थे कि जब तक जनता की विल ना हो वो बेसिकली उस अपनी विल को, अपने भारत की विल को उनके ऊपर ना थोपे। तो उनका मानना था कि जब जनता में प्लेबिसाइट या रेफरेंडम कराया जाएगा तो बेसिकली जब वो हाँ बोल देंगे तब पूरे के पूरे जम्मू एंड कश्मीर को इंटीग्रल पार्ट बना दिया जाएगा बाकी दूसरे राज्यों की तरह।
This actually was a miscalculation. क्या हुआ देखिए, माउंटबेटन ने इस समय सजेस्ट कर दिया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कश्मीर का जो मुद्दा है वो यूनाइटेड नेशंस को रेफर कर देना चाहिए, और कश्मीर का मुद्दा यूनाइटेड नेशंस को रेफर कर दिया गया। यूनाइटेड नेशंस उसी समय रिसेंटली बना था। आपको मालूम है कि 1945 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशंस की स्थापना हुई थी और भारत उसका एक फाउंडिंग मेंबर था। टोटल 49 देशों ने मिलकर इसे बनाया था, जिसमें से एक भारत भी था। भारत आजाद नहीं था, भारत ब्रिटिशर्स के अंडर, भारत ब्रिटिशर्स की कॉलोनी था, परंतु इंटरनेशनल फोरम्स पर, डिप्लोमेटिक फोरम्स पर वो एज ए कंट्री रिप्रेजेंट किया जाता था। तो यूनाइटेड नेशंस के एज ए फाउंडिंग मेंबर में भारत का भी नाम है। Jammu and Kashmir का जो मामला है, माउंटबेटन के सजेशन पर यूनाइटेड नेशंस को रेफर कर दिया गया। ये रेफरेंस के बाद यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के बेसिस पर इंडिया और पाकिस्तान एक सीज फायर अग्रीमेंट पर आते हैं जनवरी 1 उन्नीस सौ उनचास को। अक्टूबर, अ, अगस्त में भारत और पाकिस्तान आजाद हो गए हैं। अक्टूबर में के अंदर पाकिस्तान की आर्मी के सपोर्ट में Pathan tribesman Jammu and Kashmir पर अटैक करते हैं। 26 अक्टूबर को राजा हरि सिंह भारत के साथ एक instrument of accession and referendum sign करते हैं। इंडिया अपनी आर्मी वहां पर भेजता है और उनकी, अ, जो पठान ट्राइब्समैन है और जो पाकिस्तान आर्मी है उनको धीरे-धीरे बाहर खदेड़ना शुरू करता है। इसी बीच में लॉर्ड माउंटबेटन की एडवाइस पर जवाहरलाल नेहरू जी ज-, Jammu and Kashmir का जो मुद्दा है वो यूनाइटेड नेशंस को रेफर कर देते हैं। यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की हेल्प से एक सीज फायर पर पहुंचा जाता है। पाकिस्तान और भारत के बीच में एक सीज फायर अग्रीमेंट पर पहुंचा जाता है 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। वो सीज फायर अग्रीमेंट जो कि 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को था, उसका मतलब ये था कि इस समय जो जहां पर है वो वहीं पर रुक जाए। ठीक है, सीज फायर, लड़ाई करना, गोली चलाना बंद करो, जो जहां पर है वहीं पर रुक जाए। तब पाकिस्तान के जो ट्राइब्समैन और आर्मी थे उनके पास वो यहां पर स्थापित थे और उस समय ये जो लाइन है इसको सीज फायर लाइन बना दिया गया। कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करो। लड़ाई हो रही थी, खून बह रहा था। आइडिया ये था कि एक बार अभी पहले लड़ाई रोक दो, जहां पर जो खड़ा है वो वहीं पर रहे, और फिर एक बार रेफरेंडम करा लेते हैं कश्मीर के लोगों का, उनको जहां जाना होगा वो उधर चले जाएंगे। तो ऐसे में एक हिस्सा पाकिस्तान, अ, कश्मीर का एक हिस्सा पाकिस्तान के द्वारा ऑक्यूपाइड है इलीगली, लेकिन ये सिर्फ इसलिए किया गया था कि एक बार प्लेबिसाइट या रेफरेंडम करा लिया जाए। ठीक है, चलिए अब क्या होता है, यूनाइटेड नेशंस के दो रेफरेंडम है। पहला रेफरेंडम तो ये सीज फायर एग्रीमेंट वाला एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को होता है, दूसरा है उन्नीस सौ इक्यावन का। यूएन ने दूसरा रेजोल्यूशन पास किया जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड मुद्दे पर कि एक रेफरेंडम होना चाहिए यूनाइटेड नेशंस के सुपरविजन के द्वारा। यूनाइटेड नेशन उसको सुपरवाइज करेगा ताकि फेयर और पार्शियल इम्पार्शियल हो रेफरेंडम जो होगा। इसकी एक कंडीशन है, फर्स्ट कंडीशन, कि जो एरिया जम्मू एंड कश्मीर का पाकिस्तान के द्वारा ऑक्यूपाइड है वहां से पाकिस्तान को अपनी आर्मी हटानी है, तभी वो रेफरेंडम होगा। ये रेजोल्यूशन आज तक एग्जीक्यूट नहीं हो पाया, अप्लाई नहीं हो पाया। रीजन बीइंग कि पिछले सत्तर सालों में पाकिस्तान अग्री नहीं हुआ पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से अपनी आर्मी को हटाने के लिए। समझ गए? जम्मू एंड कश्मीर के बीच में लड़ाई चल रही है, राजा हरि सिंह के असमंजस की वजह से एक समस्या खड़ी हो गई है। पाकिस्तान को लगा कि भाई इसको अटैक करके इसको अपने साथ मिला लेते हैं। ऐसे में उसने भारत की मदद मांगी, भारत के साथ असीड हो गया। भारत ने जाके वहां पर आर्मी दी, वहां के पठानों को, जो पठान इन्वेडर्स थे उनको बाहर खदेड़ना शुरू किया। लॉर्ड माउंटबेटन के एडवाइस पर यह इश्यू जो है जम्मू एंड कश्मीर का यूनाइटेड नेशंस पर रेफर कर दिया गया और यूनाइटेड नेशंस ने एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को सीज, सीज फायर घोषित कर दी कि भाई इस, इससे आगे मत जाना अब। और उसके बाद प्लान यही था कि एक रेफरेंडम कराया जाए। उस रेफरेंडम की एक बेसिक कंडीशन थी। बेसिक कंडीशन ये थी कि रेफरेंडम तो होगा कश्मीर में, परंतु जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, दो तीन साल हो चुके हैं, उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ इक्यावन, दो साल हो चुके हैं, सीज फायर लाइन पर ही पाकिस्तान की आर्मी स्थापित हो गई है, वहां पर खड़ी है। प्लान ये था कि वहां से अगर वो ट्रूप्स हटा ले तो रेफरेंडम करा दिया जाए। पाकिस्तान ने वहां से कभी ट्रूप्स नहीं हटाए और Jammu and Kashmir का जो रेफरेंडम था वो आज तक ना हो पाया, वो प्लेबिसाइट नहीं हो पाया। ये एक यूनिक सिचुएशन क्रिएट कर देता है इस नक्शे के साथ कि ये एरिया जो है वो पाकिस्तान के पास रह गया और रेफरेंडम नहीं हो पाया, और बाकी जो एरिया है वाइट वाला ये बेसिकली भारत के अंडर रह गया। इसके साथ साथ उन्नीस सौ बासठ में एक अक्साई चीन का इशू है चाइना के साथ, वो हम बाद में करेंगे, वो आज से रिलेटेड नहीं है। एक इंफॉर्मेशन के लिए जान लीजिए कि देखिए ये एरिया पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का था, इसको उन्नीस सौ तिरसठ में पाकिस्तान ने चाइना को सीड कर दिया, चाइना को दे दिया। और ये वहां पर है सियाचिन ग्लेशियर, इसके बारे में तो आपने पढ़ा ही होगा, सियाचिन ग्लेशियर जो कि अक्साई चिन और बेसिकली पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के बिल्कुल बीच में आता है, इसलिए इसकी काफी स्ट्रेटेजिक वैल्यू है। चलिए अब क्या होता है, बाकी सारा काम है वहां पे रेफरेंडम होने का वेट कर रहे हैं। जम्मू एंड कश्मीर उसी समय उन्नीस सौ इक्यावन में एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाता है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाता है ताकि एक संविधान बनाया जा सके। ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कंफर्म करती है अपने संविधान में कि भारत के साथ जम्मू एंड कश्मीर का असेशन हो चुका है और Jammu and Kashmir is and shall be an integral part of the Union of India. Constituent assembly क्या होती है? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आपने भारत के कॉन्टेक्स्ट में भी सुना हुआ है, राइट? देखिए, कभी जब कोई देश नया आजाद होता है, ठीक है, नया देश बना है, नया एक पूरा का पूरा टेरिटरी बनी है, कुछ लोग चाहते हैं कि अब हम अपनी डेस्टिनी को खुद डिसाइड करेंगे। जिस दिन वो आजादी मिलती है उस दिन तो कोई गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर, कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस बने नहीं होते हैं। क्या पता पार्लियामेंट्री सिस्टम अपनाना हो, प्रेसिडेंशियल सिस्टम अपनाना हो, कैसे फेडरलिज्म होगा, कैसे यूनियन चीजें चलेंगी, कैसे सिलेक्शन होगा, कैसे इलेक्शन होगा, ब्यूरोक्रेसी कैसे चलेगी, ऐसे कौन से अधिकार नागरिकों नागरिकों को मिलेंगे, ये जो चीजें होती हैं इनको डिसाइड किया जाता है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहने का मतलब है कि जब तक सिस्टम पूरा का पूरा डिसाइड नहीं किया गया तो कुछ लोग मिलकर एक सिस्टम डिसाइड करते हैं और लोगों को संविधान देते हैं कि अब इसके अकॉर्डिंग हमारा देश चला करेगा। भारत की भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, उन्नीस सौ सैंतालीस में बनी थी और इसी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने भारत का संविधान बनाया अगले दो साल लगकर, और फाइनली वो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। इसी प्रकार से एक constituent assembly Jammu and Kashmir में भी बनाई गई और उसने मिलके जम्मू एंड कश्मीर का संविधान बनाया और उस कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा हुआ है, जम्मू एंड कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि Jammu and Kashmir has acceded to India formally confirmed and it will always be an integral part of Union of India. ये सब तो हो गया, लीगली तो हो गया जम्मू एंड कश्मीर हमारा, लेकिन अब पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पाकिस्तान आर्मी के ऑक्यूपेशन में है और यूएन रेजोल्यूशन के अकॉर्डिंग रेफरेंडम हो सकता है, परंतु अगर वो वहां से हट जाएं, परंतु वो पिछले सत्तर सालों में वहां से नहीं हटे। ये सिचुएशन है जम्मू एंड कश्मीर की। कॉम्प्लेक्सिटी हो गई। अब आते हैं कि इस हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव की वजह से, जम्मू एंड कश्मीर के इस सिचुएशन की वजह से, सर्कमस्टेंसेस की वजह से सत्तर सालों से पाकिस्तान ये कोशिश कर रहा है कि जम्मू एंड कश्मीर पाकिस्तान के साथ इंटीग्रेट होना चाहिए, क्योंकि उनको लगता है कि वो तो एक बार पूरा का पूरा कब्जा कर चुके थे, फिर तो ये बीच में अगर इंडियन आर्मी नहीं आती तो बेसिकली वो पूरा कश्मीर को कब्जे में कर ही लेते थे। तो वो इसी मलाल में रह गए कि भाई अब हमें जम्मू कश्मीर चाहिए ही चाहिए, और उनका वो स्टेट पॉलिसी का पार्ट बन गया कि जम्मू एंड कश्मीर को किस प्रकार से इंक्लूड किया जाए, कि कुछ इंडिपेंडेंस की वॉर करा के, कुछ इसका बाइफर्केशन करा के, उसके अंदर डिस्टेबलाइज करके, और वो भारत और पाकिस्तान के बीच में कांस्टेंट इशू बना रहा पिछले सत्तर सालों से, आज भी है, आने वाले समय में भी अभी इसका कोई सॉल्यूशन आंखें सामने नहीं दिख रहा है।
सोच के देखिए कि अगर राजा हरि सिंह इनडिसीजन में नहीं पड़ते, सही समय पर निर्णय ले लेते, असमंजस में नहीं पड़ते, तो कश्मीर जो भी वो निर्णय लेते उस देश के साथ बेसिकली वो इंटीग्रेट हो जाता। और हमारे जो इतने अभी इस समय जो साउथ एशिया में जो मेन डिस्टेबलाइजेशन का इशू है पाकिस्तान की वजह से, वो बिल्कुल खत्म हो जाता और हमारे चारों तरफ एक फ्रेंडली नेशन होता। मतलब जैसे यूएस और कनाडा के रिश्ते होते, मोस्ट प्रोबेबली पाकिस्तान और भारत के भी उसी प्रकार से होते, इफ एंड ओनली अगर जम्मू एंड कश्मीर के राजा हरि सिंह एक डिसीजन ले लेते। ऑल्सो एक मिसकैलकुलेशन इस बेसिस पर भी हुई कि जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन था उसमें जवाहरलाल नेहरू ने इंसिस्ट नहीं किया कि असेशन कंप्लीट होना चाहिए, ऑटोनॉमी से रिलेटेड नहीं होना चाहिए। और थर्ड मिसकैलकुलेशन थी कि जब जम्मू एंड कश्मीर का जो मसला था वो यूनाइटेड नेशंस को रेफर कर दिया गया, उसकी वजह से प्रॉब्लम ये हुई कि रेफ, एक थर्ड पार्टी इंटरनल अफेयर्स में इंडिया के इंक्लूड हो गई और उनके जो रेजोल्यूशंस थे उस पर पाकिस्तान ने बिल्कुल कंप्लीटली डिफाई कर दिया। अगले 1951 के बाद जम्मू एंड कश्मीर का संविधान बना दिया गया 1956 में। वहां पर एक लोकतांत्रिक सरकार चलने लग गई, जिसको बेसिकली जो ओमार अब्दुल्ला हैं उनके फादर फारूक अब्दुल्ला और उनके दादाजी जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस में ये बेसिकली वहां पर कई बार चीफ मिनिस्टर बने, बाद में फिर फारूक अब्दुल्ला भी चीफ मिनिस्टर और 2008 में ओमार अब्दुल्ला चीफ मिनिस्टर बने थे कंप्लीटली, ये आप जानते ही हैं, ठीक है। नॉर्मली लोकतांत्रिक सर, तरीके से सरकार चली। अब आती है कश्मीर के अंदर मिलिटेंसी। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि कश्मीर में मिलिटेंसी कब स्टार्ट होती है, एग्जैक्ट पॉइंट बताओ, तो आप बोल सकते हो कि उन्नीस सौ सतासी में इलेक्शन हुए थे 1987 में। That was the exact point जहां से कश्मीर की मिलिटेंसी स्टार्ट होती है। देखो 1965 में पाकिस्तान लड़ाई कर चुका है, वो वहां पे हार गया, उसको लगा कि लड़ाई करके फिर कश्मीर जीत लेते हैं। 1972 में भी उसको मुंह की खानी पड़ी। उस समय तो बेचारे का पूरा का पूरा पूर्व पूर्वी पाकिस्तान जो था उनका ही हिस्सा था उस समय पाकिस्तान का, लेकिन वो तो अब नया देश बना दिया गया, बांग्लादेश बन गया। उनको पता चल गया कि भारत से सीधे सीधे वन टू वन वॉर में नहीं जीता जा सकता। उनके दिमाग की नई स्ट्रेटेजी आई, मिलिटेंसी, लो लेवल वॉरफेयर, जहां पे उन्होंने स्टार्ट किया पंजाब में। पहले उन्होंने पंजाब में खालिस्तान की जो टेररिस्ट मूवमेंट थी उसको बेसिकली थोड़ा बढ़ावा देने की कोशिश की। However that was controlled very easily. Jammu and Kashmir had slightly much more complex situation. Jammu and Kashmir में उन्नीस सौ सतासी में क्या होता है, एक डिस्प्यूटेड स्टेट इलेक्शन होता है। डिस्प्यूटेड स्टेट इलेक्शन का क्या मतलब है, जो फारूक अब्दुल्ला है, उमर अब्दुल्ला के जो फादर हैं, वो उनके जो केंद्र सरकार से यानी इंदिरा गांधी जी की सरकार से और राजीव गांधी की सरकार से जो रिश्ते थे, रिलेशंस थे, वो ऑन एंड ऑफ होते थे। कभी वो फेवर में हो जाते थे, कभी वो फेवर में नहीं हो जाते थे। एक बार क्या हुआ कि जम्मू एंड कश्मीर की जो सरकार थी, फारूक अब्दुल्ला चीफ मिनिस्टर से, उनको टॉपल कर दिया गया जीएम शाह के द्वारा।
ये उनके ही भाई है। इंदिरा गांधी का सपोर्ट मिला उनको, जीएम शाह को, उन्होंने फारूक अब्दुल्ला को टॉपल कर दिया। कंसिस्टेंटली वो ऑन ऑफ चलते रहते थे। अब उन्नीस सौ सतासी में फारूक अब्दुल्ला ने राजीव गांधी के साथ, उस समय राजीव गांधी हमारे प्रधानमंत्री थे, राजीव गांधी के साथ एक अकॉर्ड साइन किया और फारूक अब्दुल्ला की पार्टी और राजीव गांधी की इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी एक कोलैबोरेशन में उन्नीस सौ सतासी में Jammu and Kashmir में इलेक्शन लड़ती है। ये बहुत ही कंट्रोवर्शियल साबित हुए ये इलेक्शन। ऐसा एलिगेशंस लगी कि ये इलेक्शंस रिग्ड था, ये इलीगल करप्टेड तरीके से फारूक अब्दुल्ला को जिताने के लिए बनाया गया था। यहां से जब स्टार्ट होने लगा तो उसी लेजिस्लेटिव असेंबली के कुछ मेंबर्स जिनको उन इलेक्शंस पर विश्वास नहीं था, फेयर हैं या वो रिग्ड हैं, उन्होंने खुद आर्म्ड इंसर्जेंट्स ग्रुप बना लिए और ये कंटिन्यू होते रहे। जुलाई 1988 में कुछ और अटैक्स हुए। 1989 में एक wide spread popular armed insurgency, wide spread और पॉपुलर, याद रखिए पॉपुलर कहने का मतलब है कि जनता का सपोर्ट था इस इंसर्जेंसी को, कहीं ना कहीं कश्मीर के लोगों का कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर थोड़ा बहुत सपोर्ट था उस इंसर्जेंसी को। क्यों? क्योंकि वो केंद्र सरकार से, इंडियन नेशनल गवर्नमेंट से इस बात पर गुस्सा थे कि उन्नीस सौ सतासी के जो इलेक्शंस हैं, there is a huge possibility कि उनके अंदर फ्रॉड था, वो रिग्ड थे। लेजिस्लेटिव असेंबली के कुछ मेंबर्स आर्म्ड इंसर्जेंट्स ग्रुप्स बनाते हैं और मिलिटेंसी स्टार्ट कर देते हैं। आईएसआई को यहां मौका मिल जाता है इसको फैन करने का और वो सपोर्ट करता है इन्हीं इंसर्जेंट्स ग्रुप को। ये 1990 में ये सिचुएशन इतनी ज्यादा एस्केलेट होगी और भारत के लिए आज तक का सबसे बड़ा internal security इशू बनकर उभरी। Obviously recently left wing extremism को भी सबसे बड़ा माना जाता है। सिमिलरली ये तो ये उन्नीस सौ सतासी से शुरुआत होती है और 1990 में जो Jammu and Kashmir की मिलिटेंसी है वो अपने पीक पर पहुंच जाती है। पहले जो ये मुजाहिदीन इंसर्जेंसी थी स्टार्ट होती है, आज तक कंटिन्यू कंटिन्यूड है। जब ये स्टार्ट हुई थी ना 1980 के दशक में, तब ये उस समय की थी अफगान मुजाहिदीनों के द्वारा। अफगान के कुछ फाइटर्स थे जो कि सोवियत यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के एक दूसरे से लड़ाई लड़ रहे थे। वहां पर सोवियत यूनियन का ब्रेकडाउन हो जाता है उन्नीस सौ इक्यानवे में। कांस्टेंट देखिए कितनी इंटरेस्टिंग चीजें, इंटरनेशनल रिलेशंस किस प्रकार से कनेक्टेड है। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत यूनियन का ब्रेकडाउन हो जाता है, तो जो सोवियत यूनियन के जो तालिबान के अफगान मुजाहिदीन, मुजाहिद से वो इंडिया में एंटर कर जाते हैं कश्मीर वैली में, सोवियत अफगान वॉर में, अफगान की वॉर की वजह से। ये लोग पहले स्टार्टर्स थे जिन्होंने कश्मीर के अंदर इंसर्जेंसी का बिगिन किया है। उसके बाद आईएसआई सपोर्ट करती है और जो कश्मीर की लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा जो इंसर्जेंट्स ग्रुप्स बनाए गए थे, ये सब तीनों मिलके बेसिकली एक कॉम्प्लेक्स बहुत ही वॉलेटाइल सिचुएशन क्रिएट कर देते हैं कश्मीर के अंदर इंसर्जेंसी के लिए। अच्छा, उसी समय जब ये स्टार्ट हुआ था तो Jammu and Kashmir liberation front was used as part of insurgency. 1964 में बनाई गई थी। पहले ही प्लान था कि भाई Jammu and Kashmir liberation, कि Jammu and Kashmir का लिबरेट, लिबरेशन करना है। वो यूजुअली लोकतांत्रिक तरीकों से इलेक्शंस में पार्ट लेती थी, लेकिन जब ये 1987 के जो इवेंट्स होने लगे 1987 के बाद, तो यही सबसे पहले जो इंसर्जेंसी स्टार्ट करते हैं वो Jammu and Kashmir liberation front के द्वारा कराई जाती है। यासिन मलिक का नाम याद रखिए, कभी पूछा जा सकता है। A leader in JKLF was one of Kashmiris to organize militancy in Kashmir. इनका मेन डिमांड था इंडिपेंडेंस ऑफ कश्मीर का। अब अगर इसको एक बार फिर दोबारा से मैं आपको समरी में मैं बताता हूं, Jammu and Kashmir का 1956 में संविधान बन चुका है। 1987 में फारूक अब्दुल्ला और राजीव गांधी में एक अकॉर्ड साइन होता है कि हम मिलके इलेक्शंस लड़ेंगे। 1987 के जो ये इलेक्शंस हैं इनको रिग्ड माना जाता है। एलिगेशंस हैं कि इसके अंदर फारूक अब्दुल्ला को जिताने के लिए स्कैम किया गया था, फ्रॉड किया गया था। उसकी वजह से लेजिस्लेटिव असेंबली के कुछ मेंबर, क्योंकि वो मान नहीं रहे हैं कि इलेक्शंस ट्रू है या सच है, पार्शियल नहीं, इम्पार्शियल नहीं था, फेयर नहीं था, इन्होंने आर्म्ड इंसर्जेंट्स ग्रुप्स बना लिए। ये जो लेजिस्लेटिव असेंबली के जो Jammu and Kashmir की लेजिस्लेटिव असेंबली, इसी में आता है जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट, और इन्हीं का एक लीडर है यासिन मलिक, जो कि सबसे पहले Jammu and Kashmir के अंदर मिलिटेंसी को स्टार्ट कर रहे हैं। साथ ही साथ अफगान सोवियत वॉर हो रही है। अफगान सोवियत वॉर से बहुत सारे से अफगान मुजाहिदीन जो है वो कश्मीर वैली में एंटर करते हैं धीरे धीरे over a period of years, और वो इसी मिलिटेंसी को सपोर्ट करते हैं। और साथ ही साथ आईएसआई का भी पीछे से सपोर्ट मिलता है फाइनेंशियल ट्रेनिंग, आर्म्स और एम्यूनिशंस के रूप में। और Jammu and Kashmir के अंदर मिलिटेंसी पूरा घर कर लेती है। बाय नाइनटीन नाइंटीज़ भारत की सबसे बड़ी और डेंजरस internal security की प्रॉब्लम बन के उभरती है Jammu and Kashmir की मिलिटेंसी। साथ ही साथ इसकी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है कि कई जगहों पर पॉपुलर सपोर्ट भी इसको अवेलेबल था। लोगों की संवेदनाएं और एम्पैथी कई लोगों के साथ जरूरत थी, जेकेएलएफ, यासिन मलिक आदियों के साथ। ठीक है, इसके साथ साथ अब एक बार हो जाता है, एक बार बीज बो दिया जहर का, तो उसके बाद तो फिर रुकना मुश्किल हो जाता है। उसके साथ साथ और बड़ी सारी सी हिजबुल मुजाहिदीन, लश्कर ताइबा, जैश ए मोहम्मद, अल बदर, हरकत उल अंसार, हरकत जिहाद ए इस्लामी, ये सब टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस है। आईएसआई के सपोर्ट की वजह से, खुद सेपरेटिस्ट और सेक्सेशनिस्ट जो फोर्सेस हैं उनकी वजह से जन्म लेती है और Jammu and Kashmir के अंदर आतंकवादी हमले, सेना के ऊपर हमले, सिविलियंस के ऊपर हमले वो कर देती है। ये देखिए आप इस समय जो देख रहे हैं अपने लेफ्ट पर, ये इन्हीं बैंक के हैं। ये लश्कर ताइबा का झंडा है, ये जैश ए मोहम्मद है, ये अल बदर एक ऑर्गेनाइजेशन है, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जम्मू एंड कश्मीर की, मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन, ये उन्हीं के झंडे हैं। ये लाइन ऑफ कंट्रोल जो कि उस समय अब एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को बनी हुई है, वहां से पाकिस्तान आर्मी अंदर ही अंदर वो थोड़ी सी पोरस है क्योंकि वो बहुत ही पहाड़ों के एरिया में है, नदियां वहां से बह रही है, तो उसको चौबीस उसको पूरा का पूरा कंट्रोल करना एकदम ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। वहां से थोड़ी सी उस पोरोसिटी का फायदा उठा के इन्फिल्ट्रेट करते हैं ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के जो बाशिंदे होते हैं या जो टेररिस्ट जो आतंकवादी होते हैं, उग्रवादी जो होते हैं, जो कि सपोर्ट किए जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान फंडेड और ट्रेनिंग मिलती है इनको, वेपन मिलती है। ये बिल्कुल एकदम फुल फ्लेजेड आईएसआई का प्लान था जम्मू एंड कश्मीर के अंदर पंजाब मिलिटेंसी वाले मॉडल मॉडल को रेप्लिकेट करने के लिए। This was how it started. ये है मिलिटेंसी की शुरुआत। इसके साथ साथ एक इंटरेस्टिंग बात अभी बता देते हैं चलते चलते, ये चीज जो दो दशकों तक चली थी, 1990 के दशक में शुरू होने के बाद 2005 तक के दशक में इसके अंदर काफी कंट्रोल भी आया। अब इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात, अब उसमें आर्मी और आर्मी का भी इसके अंदर इंक्लूड, क्योंकि अब जब मिलिटेंसी बढ़ेगी तो आर्मी को भी इंस्टिगेट करना पड़ेगा। 1990 में जम्मू एंड कश्मीर के अंदर अफ्सपा लगा दिया गया, armed forces special protection act. इस अफ्सपा की वजह से, जिसको कई जगहों पर ड्रैकोनियन एक्ट भी माना जाता है और कई जगहों पर माना जाता है कि ये बहुत ज्यादा जरूरी है, भाई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस हैं तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेजर्स लगाने पड़ रहे हैं। इसके वजह से कुछ और रिजेंटमेंट बढ़ी है कश्मीरी लोगों की भारत के प्रशासन के अगेंस्ट। 1990 से जम्मू एंड कश्मीर में अफ्सपा लगा हुआ है। दो दशक की जो मिलिटेंसी है वो धीरे धीरे कंट्रोल में आने लगी। 2008 में दोबारा से जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इलेक्शन हुए, जिसको माना जाता है United Nation High Commissioner for Refugee, वो इस समय इनके ओवरसीयर थे कि कंप्लीटली फेयर इलेक्शंस है। यहां पर बहुत हाई वोटर टर्नआउट हुआ था। इवन दो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन थी, उन्होंने कहा था कि भाई वोट करने मत जाना, इलेक्शंस में पार्ट मत लो, बट उसके बावजूद भी हाई वोटर टर्नआउट था, फेयर थे, बहुत लीगल तरीके से कराए गए थे। 2008 के इलेक्शन में Jammu and Kashmir national conference, जो कि थोड़ा प्रो इंडिया अप्रोच रखती है, वो बेसिकली गवर्नमेंट बनाती है स्टेट में। इसके चीफ मिनिस्टर, इसके लीडर हैं ओमार अब्दुल्ला। ओमार अब्दुल्ला 38 साल के थे ये उस समय chief minister, Jammu and Kashmir के सबसे यंगेस्ट चीफ मिनिस्टर बनते हैं ये, ठीक है। अब इसके साथ साथ प्रॉब्लम अभी इतनी आसानी से खत्म नहीं होती है। 2008 में ही एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन क्रिएट होती है अमरनाथ टेम्पल की वजह से। अमरनाथ टेम्पल का आप नक्शा देखिए, ये कि देखिए ये जम्मू है, यहां पर श्रीनगर है, ये जम्मू का एरिया हो गया पूरा का पूरा, ये कश्मीर वैली हो गई। कश्मीर वैली में श्री अमरनाथ केव टेम्पल है। अमरनाथ केव टेम्पल एक हिंदुओं का बहुत ही इंपॉर्टेंट श्राइन है। वहां पर बड़े सारे से हिंदू वहां पर पिलग्रिम के लिए जाते हैं।
2008 में इलेक्शन से पहले, याद रखिएगा इलेक्शन से पहले क्या होता है कि निन्यानवे एकड़ की जमीन भारतीय government, Indian government and Jammu and Kashmir government दोनों एक उस पर अग्रीमेंट पर पहुंचते हैं कि निन्यानवे एकड़ जमीन वहां पर जम्मू एंड कश्मीर में अमरनाथ श्राइन की जो फर्म है अमरनाथ श्राइन को दे दी जाए, जो यात्री होते हैं उनके लिए कैंप बनाने के लिए, उनके लिए रहने और रुकने के लिए जो जगह बनाने के लिए निन्यानवे एकड़। ये कंट्रोवर्सी क्रिएट कर देता है। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर में, कश्मीर वैली में अमरनाथ टेम्पल है। अमरनाथ टेम्पल पे भारतीय गवर्नमेंट और जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट एक अग्रीमेंट पर पहुंचती है कि निन्यानवे एकड़ जो जमीन है वो अमरनाथ श्राइन के जो मैनेजर्स हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, उनको ट्रांसफर कर दी जाए यात्रियों के लिए, रुकने के लिए, जगह बनाने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए। इससे हो जाती है कंट्रोवर्सी स्टार्ट और वहां से 2008 का जो वो इशू था तब से आईएसआई को एक नई स्ट्रेटेजी मिलती है स्टोन पेल्टिंग की। कश्मीर के जो यूथ हैं वो बेसिकली आर्मी पर पत्थर फेंकने लग जाते हैं, वो गुटों में आते हैं, ग्रुप्स में आते हैं और स्टोन पेल्टिंग स्टार्ट कर देते हैं। ये एक रूटीन फीचर बन गया है श्रीनगर में 2008 के बाद। ये Jammu and Kashmir Amarnath cave temple के अग्रीमेंट के against basically as a protest start हुआ था। अमरनाथ टेम्पल का जो लैंड दिया जा रहा था अमरनाथ श्राइन को, उसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट स्टार्ट हुए थे। उन प्रोटेस्ट में as a strategy stone pelting start हुई थी और वो फिर उसके बाद रेगुलर फीचर बन गई श्रीनगर में। ये कैंसिल कर दिया गया था बाद में, वो अग्रीमेंट इन प्रोटेस्ट देख के गवर्नमेंट ने वो कैंसिल कर दिया गया, वो जो लैंड है वो अमरनाथ श्राइन को नहीं दी गई लास्ट में। लेकिन उसके बावजूद भी वो कश्मीरी टीनेजर्स उसके बाद धीरे धीरे स्टोन पेल्टिंग के अंदर इंक्लूड इन्वॉल्व होने लग गए और जो कि आईएसआई फंडेड होते हैं, आईएसआई सपोर्ट उनको पीछे से करती है, रेडिकलाइज करने की कोशिश करती है, भटकाने की कोशिश करती है, गलत मिस इन्फॉर्मेशन प्रोपोगंडा चलाती है। This stone pelting has become a huge problem. साथ ही साथ कश्मीर मिलिटेंसी 1990 के बाद 1990 में स्टार्ट होती है, 2005 में कहीं ना कहीं धीरे धीरे कंट्रोल में भी आने लग जाती है। लेकिन 2013 में अफजल गुरु को फांसी दे दी गई थी दिल्ली में। अफजल गुरु वो आदमी है जिसने इंडियन पार्लियामेंट पे 2001 में 13 दिसंबर को अटैक कराया था। देखिए बात बताता हूं, ये आपने पिछले लेक्चर में पढ़ा होगा, सुना होगा, एक बार देखो। 13 दिसंबर 2001 को इंडियन पार्लियामेंट के ऊपर अटैक हुआ लश्कर तैयबा एंड जैश ए मोहम्मद के लोगों के द्वारा। इसमें टोटल पांच टेररिस्ट थे, ये पांचों के पांचों टेररिस्ट मारे गए थे उस हमले के अंदर। इन पांचों टेररिस्ट को दिल्ली में शह देने वाला एक आदमी था अफजल गुरु।
ठीक है, इन्होंने उसको ट्रांसपोर्ट उनका अरेंज किया था और उनके रहने की जगह की व्यवस्था की थी दिल्ली में रुकने के लिए। अफजल गुरु के ऊपर केस चला था, सुप्रीम कोर्ट ने कन्विक्ट किया उसको हर जगह से, उसको सारा का सारा पूरा का पूरा लीगल सिस्टम था, उसको मृत्यु की सजा मिली as it for the terrorist activities, heinous crimes against India. उसमें उनको फांसी दी गई फरवरी 2013 में। इस 2013 की फरवरी के बाद, ये इस डेथ के बाद कश्मीर में अनरेस्ट फिर भी थोड़ा सा धीरे धीरे और बढ़ा, सिक्योरिटी और चैलेंजेस आने स्टार्ट हुए हैं। अब 2013 में अफजल गुरु की मृत्यु के बाद 2016 में बुरहान वानी एक जो कि कमांडर थे जैश जैश मोहम्मद टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन में, उनकी डेथ की वजह से बेसिकली रेडिकलाइजेशन जो कि यूथ के बीच में थी, हमारे कश्मीर के वैली के यूथ के बीच में और ज़्यादा बढ़ गई। जैश ए मोहम्मद के जो ये कमांडर थे बुरहान वानी, ये सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव थे और इनकी यूथ के बीच में काफ़ी सारी पहुंच थी। तो इस सोशल मीडिया कैंपेनिंग की वजह से, प्रोपोगंडा की वजह से जब इनकी डेथ होती है तो बेसिकली रेडिकलाइजेशन का और ज़्यादा क्या कहते हैं, इंक्रीज हो जाता है Jammu and Kashmir के यूथ में। This has been a problem since then. अभी सवाल इस बात का उठता है कि आखिर आईएसआई का प्लान क्या है, मॉडस ऑपरेंडी क्या है, ये लो इंटेंसिटी वॉरफेयर का आखिर उनका पर्पस क्या है, क्या करते हैं। देखिए लो इंटेंसिटी वॉरफेयर क्या होती है, बेसिकली बहुत ही प्रोट्रैक्टेड स्ट्रेटजी है। प्रोट्रैक्टेड स्ट्रेटजी मतलब ये वो प्लान है जिसको पेपर क्लियर करना होता है दस सालों में, ठीक है। अगर मतलब जैसे अगर आपको पेपर पढ़ना हो, बहुत मेहनत करनी हो, तो क्या होगा, लगातार चार महीने तक दिन भर दस दस घंटे पढ़कर पेपर क्लियर किया जाएगा। That is the plan to. उसी तरीके से पेपर किया जाता है कि भाई पेपर आ गया है तो एक महीने दो महीने तक बहुत ही कंसिस्टेंट मेहनत करके, खूब सारी मेहनत करके कर लें। लेकिन कुछ लोग जिनका प्रोट्रैक्टेड प्लान होता है, पंचवर्षीय की बजाय दस वर्षीय योजना होती है कि हर रोज एक एक घंटा पढ़ेंगे, लास्ट में दस साल के बाद जाकर पेपर क्लियर करेंगे। उसी प्रकार से लो इंटेंसिटी वॉरफेयर होता है एक प्रोट्रैक्टेड स्ट्रगल कि डायरेक्ट वॉर से तो हम जीत नहीं सकते हैं, तो आराम से दस बीस पच्चीस सालों तक हम छोटा छोटा प्लान बनाते रहेंगे। इसमें दो तीन तरीके से हैं। देखो, आर्म्ड रिवोल्ट, मिलिटेंसी करके, गुरिल्ला वॉरफेयर मतलब कि आर्मी को डायरेक्टली एंगेज मत करो, परंतु उनको रेगुलरली कहीं ना कहीं उधर अटैक करते रहो गुरिल्ला वॉरफेयर के द्वारा। पॉलिटिकल रेवोल्यूशन जो कि प्रोपेगेंडा फैला के, मिस इन्फॉर्मेशन फैला के करी जाती है और उसको बाद में नाम दे दिया जाए नेशनल वॉर फॉर इंडिपेंडेंस। जैसे कि जो Jammu and Kashmir की जो मिलिटेंसी है उसको लेजिटिमाइज करने के लिए ऐसा कहा जाता है कि वो Jammu and Kashmir की इंडिपेंडेंस के लिए लड़ रहे हैं, राइट। फॉर्म्स ऑफ वॉर में आप देखिए क्या होता है। एक तो होता है पीस का टाइम, आप समझ लीजिए कि भारत और नेपाल के बीच में जीरो इंटेंसिटी ऑफ वायलेंस, भाई वायलेंस का कोई स्पेस नहीं है, पीस का एरिया चल रहा है। फिर धीरे धीरे एक लो इंटेंसिटी वॉर स्टार्ट होती है, कोल्ड वॉर, डिप्लोमेटिकली साइकोलॉजिकली थोड़ा सा डिफेक्ट होता है। अगर हम देखें आजकल चाइना और इंडिया में थोड़ी थोड़ी सी कोल्ड वॉर चल रही है। हम अपना कुछ काम करने जाए यूनाइटेड नेशंस में तो वो रोक देते हैं, वो अगर कुछ गलत ह्यूमन राइट्स तोड़ने की कोशिश करते हैं तो हम उनको पॉइंट आउट कर देते हैं।
फिर धीरे धीरे लो इंटेंसिटी वॉर यानी टेरर और गुरिल्ला, टेररिज्म और गुरिल्ला वॉरफेयर एक लो इंटेंसिटी वॉरफेयर कहलाया जाता है। जैसे गुरिल्ला वॉरफेयर जो कि नक्सलिस्ट या लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के बाद दिया जाता है, और Jammu and Kashmir Militancy जो कि जरा डायरेक्ट टेररिस्ट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं। ये लो इंटेंसिटी वॉरफेयर होता है, इरेगुलर होता है, मतलब ऐसे इसकी कोई स्पेसिफिक डेट नहीं होती है, छह महीने बाद कहीं पर अटैक कर दिया, दो साल के बाद कहीं पर अटैक कर दिया, एक लगातार एक पंद्रह दिन के बाद कोई अटैक कर दिया, इरेगुलर वॉरफेयर है। इसके बाद मीडियम इंटेंसिटी और हाई इंटेंसिटी, मतलब कि दो देश एक दूसरे से कांस्टेंट एकदम मतलब ऑफिशियली वॉर डिक्लेयर्ड है, एक दूसरे के साथ सीमा पर लड़ रहे हैं, अटैक कर रहे हैं एक दूसरे के ऊपर, ये वाला सिस्टम होता है। जो ये प्रॉक्सी वॉर चल रही है Jammu and Kashmir में आईएसआई के द्वारा और मिलिटेंट्स ग्रुप्स के द्वारा, इनका प्लान क्या है? पहले तो पाकिस्तान से एक मेलिशियस कैंपेन चलाओ जिससे पूरे के पूरे भारत की इमेज प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में थोड़ी खराब हो जाए, ह्यूमन राइट्स के इशू उठाएँ, इंटरनेशनल फोरम पे बेसिकली भारत को किसी प्रकार से नीचा दिखाया जाए। धीरे धीरे साथ ही साथ टेररिस्ट को इन्फिल्ट्रेट कराते रहो बॉर्डर के द्वारा, ताकि इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो कॉन्स्टेंटली एंगेज रहें टेररिस्ट से, राइट। हमारे सारे के सारे जो रिसोर्सेज हैं वो कंटिन्यूअसली टेररिस्ट के साथ इन्वॉल्व रहे उनके साथ साथ। ये दूसरे वाला। इसके बाद इन्हीं प्रोसेस के अंदर जो secular foundation of the state है और फंडामेंटलिस्ट को जो सपोर्ट है वो बढ़ता जाए। अब जैसे बुरहान वानी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर थे, एक सिक्योरिटी एजेंट, एक सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ एंगेजमेंट के कारण जब उन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेस पर गोली चलाई तो उसकी वजह से उनकी भी मृत्यु हो गई। परंतु इस चीज को फंडामेंटलिस्ट रूप देने के लिए आईएसआई प्रोपेगेंडा फैलाता है ताकि जो यूथ है उसको और रेडिकलाइज किया जा सके, इंटरनेशनलाइज द कश्मीर इशू और इंडिया को मुस्लिम्स के प्रोसिक्यूटर के रूप में बनाना, increase terrorist activities in Muslim dominated district of Jammu region, और to change the low intensity war to high intensity war at an appropriate time and term it as war of independence. मतलब कि प्लान बहुत दूर की सोचने का प्लान है कि अभी धीरे धीरे दो तीन दस दशक तक बेसिकली लो इंटेंसिटी वॉर कराते रहो, और लो इंटेंसिटी वॉर जब हो जाएगी, जब लोगों के अंदर रिजेंटमेंट होगी, रेडिकलाइजेशन हो चुकी होगी, प्रिंट पे, इंटरनेशनल मीडिया पे बेसिकली कुछ इमेज इश्यूज हो जाएँगे, ह्यूमन राइट्स वायोलेशंस के कुछ एलिगेशंस लग जाएँगे, तब एक दिन अगर मौका मिलेगा तो इसी लो इंटेंसिटी वॉर को कंप्लीटली हाई इंटेंसिटी वॉर में बदल जाए, बदल दिया जाएगा इंडिपेंडेंस की वॉर के नाम पर। ये मॉडस ऑपरेंडी है Jammu and Kashmir की। लेकिन पिछले तीन दशक में पुलवामा और बालाकोट की अगर बात करें तो अब धीरे धीरे थोड़ा सा स्ट्रेटेजी में चेंज आया है भारत का। भारत ने मिलिटेंसी और टेररिज्म के जो रिस्पॉन्सेज हैं उनको थोड़ा सा बदल दिया है। फरवरी 2019 में एग्जैक्टली ऑलमोस्ट दो साल पहले इंडिया की धरती पर इंडियन की सिक्योरिटी फोर्सेस पर one of the most deadly attacks हुआ। सीआरपीएफ सोल्जर्स का एक कॉन्वॉय था, अस्सी गाड़ियों का एक कॉन्वॉय था, वो जा रहा था श्रीनगर में, जम्मू श्रीनगर हाईवे पर था। एक आरडीएक्स से भरी हुई एसयूवी लेकर एक सुसाइड बॉम्बर ने एक कॉन्वॉय में एक बस में टक्कर मार दी और पूरा का पूरा बम फट गया और 42 से भी ज्यादा सीआरपीएफ सोल्जर्स की मृत्यु हो गई। भारत की अब इस पे एक पैराडाइम शिफ्ट आ चुका है टेरर को हैंडल करने के लिए। इसके रिस्पॉन्स में भारत ने अगले 15 दिन के अंदर ही अंदर बालाकोट के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक कर दी। बालाकोट पाकिस्तान में है, जहां पर बेसिकली ऐसी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स थी कि वहां पर टेररिस्ट ग्रुप हैं जैश ए मोहम्मद के। भारत की एयरफोर्स के 12 मिराज 2000, जहाज का नाम है मिराज 2000, इन पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की बाउंड्री के अंदर घुसते हैं और वहां पर बॉम्बिंग करते हैं, एक मुजफ्फराबाद में और बालाकोट में, जो उनके टेररिस्ट कैंप्स की इंफॉर्मेशन थी। चकोटी टोटल हमें सिर्फ बालाकोट के नाम से याद है, लेकिन याद रखिएगा कि तीन जगहों पर बॉम्बिंग हुई थी। नंबर वन बालाकोट के अंदर, नंबर टू मुजफ्फराबाद के अंदर और नंबर तीन चकोटी के अंदर। गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल सोर्सेज हैं वो कहते हैं कि इस अटैक में, बालाकोट के अटैक में 300 से ज्यादा टेररिस्ट को मार गिराया गया भारत की एयरफोर्स की वजह से। 1971 के बाद पहली बार था कि Indian air force Pakistan air space के अंदर एंटर की थी। इससे पाकिस्तान को एक मैसेज मिल गया कि भारत एक्चुअली में बहुत ही ज्यादा सर्टेन सर्जिकल स्ट्राइक जैसे डिसीजन ले सकता है। और जो आपने बात सुनी होगी कि भाई घर में घुस के मारेंगे, इसको आंसर में मत लिख देना, ये सिर्फ सोशल मीडिया के लिए है। आंसर में लिखना होता है सर्जिकल स्ट्राइक, ठीक है, कि घर में घुस के मारेंगे, इस प्रकार का जो एटीट्यूड है, तो भारत के ऊपर टेररिस्ट एक्टिविटी कराना बेसिकली उनको ही महंगा पड़ना पड़ सकता है। मतलब इस तरीके का एक मैसेज तो जा ही रहा है कि भारत अब एक सॉफ्ट स्टेट नहीं रहा है कि 2000 में एक हवाई जहाज हाईजैक किया तो और उसके बाद बेसिकली हाफिज सईद को कोई छुड़ा ले गया। उस प्रकार एक उस सॉफ्ट अप्रोच को भारत ने छोड़ दिया है और भारत प्री एम्प्टिव स्ट्राइक्स में एक पैराडाइम अप्रोच, एक पैराडाइम शिफ्ट और एक पैराडाइम चेंज लेकर आया है टेररिस्ट एक्टिविटीज को हैंडल करने के लिए। पुलवामा अटैक जब हुआ था, मुझे यकीन है उस समय आप सबके सब अखबार भी पढ़ते होंगे, आपने न्यूज़ भी देखी होगी सोशल मीडिया पर, बहुत ही एक वाइड इमोशनल अपसर्ज हुआ था भारत के नागरिकों में। इसका बदला लिया गया था अगर कहें 26 जनवरी को 12 मिराज 2000 जो फाइटर प्लेन थे वहां पे बालाकोट और जो दूसरे चकाटा और फर्रुखाबाद में बेसिकली लोकेशंस थी, वहां पर जैश ए मोहम्मद के जो टेरर कैंप्स थे उनको वहां पर बॉम्बिंग की। आपको याद होगा कि उस समय हमारे एक पायलट थे जो कि अभिनंदन जिनका नाम है, उनको आ, उनका जो प्लेन है वो पाकिस्तान के अंदर क्रैश हो गया था और उनको पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान ने उनको पकड़ लिया था। हाउएवर विद इन थ्री डेज उनका रिलीज सक्सेसफुली पाकिस्तान के द्वारा कर दिया गया था। इंटरनल इंटेलिजेंस सोर्सेज कहते हैं कि पाकिस्तान को इस बात का डर था कि अगर उन्होंने अभिनंदन को नहीं छोड़ा तो हो सकता है कि भारत एक फुल फ्लेजेड वॉर उनके ऊपर डिक्लेयर कर दे। बहुत ही अच्छा था, हमारे जो पायलट थे वो विद इन थ्री डेज वापस आ गए थे। जो ये नॉन मिलिट्री प्रीएम्प्टिव अटैक है, इंडियन इंटेलिजेंस ने सुसाइड अटैक के बाद जो टेरर आउटफिट पर करना स्टार्ट किया, ये एक नया अप्रोच है इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस का। पहले यूजुअली इस प्रकार से नहीं होता था। पहले टेररिस्ट एक्टिविटीज होती थी, टेररिस्ट एक्ट होते थे, उसके बाद टेररिस्ट को पकड़ा जाता था और उसके बाद फिर उनको प्रोसिक्यूट किया जाता था कानून कानून के अकॉर्डिंग। हावेवर इस बालाकोट स्ट्राइक में बेसिकली पहले ही, क्योंकि हमें इंटेलिजेंस थी कि they are planning to do more such suicide, जो आ, क्या नाम है ये पुलवामा जैसे और अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको पहले ही रोकने के लिए हमने एक प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक की। ये शिफ्ट जो है और ज्यादा डर पैदा करता है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन में और एज ए डेटरेंट भी एक्ट कर सकता है। ठीक है, ये प्राइमरली पिछले तीन दशक की मिलिटेंसी है। बहुत शॉर्ट में जम्मू एंड कश्मीर उन्नीस सौ सैंतालीस में डिसीजन नहीं ले पाया भारत या इंडिया के साथ मिलने का, उसकी वजह से इंस्ट्रूमेंट ऑफ सेशन साइन किया। जम्मू एंड कश्मीर का जो मुद्दा है यूएन पे चला गया और बोला गया कि रेफरेंडम के द्वारा डिसीजन होगा, परंतु पाकिस्तान ने कभी वहां से अपनी सेना हटाई नहीं। पैंसठ और इकहत्तर की लड़ाई के बाद पाकिस्तान को पता चल गया कि वन टू वन वॉर में भारत के साथ जीता नहीं जा सकता, तो एक लो इंटेंसिटी वॉरफेयर चलाया। सबसे पहले पंजाब में खालिस्तान मूवमेंट के द्वारा, उसके बाद 1990 के दशक में बेसिकली कश्मीर के अंदर Jammu Kashmir Militancy ऐड हो गई, जिसमें दो तीन वॉलेटाइल फोर्सेज इन्वॉल्व थे। उन्नीस सौ सतासी का जो इलेक्शन था वो थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो गया था। जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट जिनको यासीन मलिक लीड करते थे, उन्होंने एक आर्म्ड इंसर्जेंट ग्रुप बना लिया। साथ ही साथ जो अफगान मुजाहिदीन थे वो भी भारत के अंदर एंटर कर गए थे एलओसी की वजह से। और फिर साथ में आईएसआई ने बेसिकली इन चीज़ों को, इन आ, मसलों को और ज़्यादा फैन कर दिया, फंड कर दिया, और ये मिलिटेंसी बनकर उभरी। 2008 के इलेक्शंस के बाद इसके अंदर थोड़ी कमी आई, लेकिन फिर भी अब एक स्टोन पेल्टिंग एक मेजर कश्मीर के यूथ के साथ प्रॉब्लम बनकर उभरी है। इस दशक में 2013 में अफजल गुरु की फांसी के बाद और 2016 में बुरहान वानी के एनकाउंटर के बाद, जो कि एक यूथ के अंदर जो थोड़ा सा स्पेस रखता था, और एक रेडिकलाइजेशन जो है वो यूथ में फिर दोबारा से बढ़ गई है। परंतु अब recently there has been a changes कि उरी के अंदर जब अटैक किया गया था तो फिर से सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी, और वहीं पर वहीं बाला सिमिलरली जब पुलवामा अटैक हुए तो, तो भारत ने एक प्रीएम्प्टिव स्टार्ट की, प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक की बालाकोट बालाकोट के अंदर। प्रेजेंट सिचुएशन आपके सामने इस समय है। 2019 में जम्मू एंड कश्मीर का कंप्लीट स्टेटस बदल गया। एक राज्य था लेकिन उसको बदल के अब ये प्रेजेंट स्टेट ये है कि जम्मू एंड कश्मीर की एक यूनियन टेरिटरी है और दूसरी एक लद्दाख की यूनियन टेरिटरी है। यूटी ऑफ लद्दाख बनेगी विदाउट असेंबली की, यानी कि डायरेक्ट केंद्र सरकार के द्वारा प्रशासित होगी। UT of Jammu and Kashmir बनेगी असेंबली के साथ।
जम्मू एंड लद्दाख की पॉपुलेशन बहुत ही कम है, अगर देखा जाए तो 2.74 लोग, जो कि प्राइमरली बुद्धिस्ट और शिया मुस्लिम्स से बनती है। जम्मू एंड कश्मीर की पॉपुलेशन एक करोड़ पच्चीस लाख है। जम्मू एंड कश्मीर में जो 5 अगस्त को जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर था, जिसमें आर्टिकल नंबर, अनुच्छेद नंबर 370 था, उसको रिवोक कर दिया गया था। उसकी छोटी सी बेसिक बात है कि अब जम्मू एंड कश्मीर की डुअल सिटीजनशिप नहीं रहेगी। जो भी जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख में है वो भारत के सिटीजन है, एक मतलब पूरे भारत के सिटीजन है, वो एक किसी स्टेट के सिटीजन अलग से नहीं है। सेंट्रल लॉ अब डायरेक्टली अप्लाई होते हैं। जैसा कि आपको पता है कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन में तीन ही फेसेट थे जिस पर भारत लॉ बना सकता था, डिफेंस पर, फाइनेंस एंड कम्युनिकेशंस पर और फॉरेन अफेयर्स पर। लेकिन अब सेंट्रल लॉ जो होते हैं वो डायरेक्टली अप्लाई हो जाएंगे। कोई जम्मू एंड कश्मीर के जो सेपरेट लॉज हैं वो नहीं होते हैं। जैसे एक एग्जांपल देता हूं, भारत की जो टेरिटोरी टेरिटरी है उसके अंदर लगता है IPC, Indian Penal Code, right? Indian Penal Code ये आपने सुना होगा। जम्मू एंड कश्मीर में पिछले सत्तर सालों में इंडियन पीनल कोड नहीं लगता था, बल्कि उनका एक पैरेलल रंजीत पीनल कोड, यानी वहां पर जब कोई क्राइम होता था या कुछ होता था तो जो धाराएं लगाई जाती थी वो रंजीत पीनल कोड के तहत लगाई जाती थी। वो सिमिलर ही है, वैसे इंडियन पीनल कोड की ऑलमोस्ट कॉपी है, बट थोड़ा बहुत इधर उधर बदलाव करके धारा वारा ऊपर नीचे की हुई है, परंतु हाँ एक एक डिफरेंट कोड था। अब जम्मू एंड कश्मीर में इस प्रकार से कुछ भी नहीं है, जो भारत के अंदर लॉ है वो वहीं पर है, ठीक है। नो टू फ्लैग्स, पहले जम्मू एंड कश्मीर का एक अलग से राज्य का एक अलग झंडा था, बाकी किसी भी राज्य का नहीं था, सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर का था। अब ऐसा नहीं होगा, हर पांच साल में इलेक्शन कराए जाएंगे। Police will be managed by centre, क्योंकि ये वो यूनियन टेरिटरी बन गई है ना, तो यूनियन टेरिटरी बन गई है तो बेसिकली जो पुलिस की जो लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन होगी वो डायरेक्टली केंद्र सरकार के द्वारा मैनेज की जाएगी। जम्मू एंड कश्मीर की मिलिटेंसी का जो इशू है, आई होप आपको जम्मू एंड कश्मीर की कहानी के द्वारा पूरा का पूरा समझ में आ गया हो। बहुत ही सरल में हमने सिंपल में संक्षिप्त में उसको कॉन्सेप्चुअली समझाया है। अब अगर आप कहीं से भी पढ़ेंगे तो जो उसके अंदर एडेड इंफॉर्मेशन होगी वो आपको याद करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। इसी कोर्स को, इसी लेक्चर सीरीज को आगे कंटिन्यू करते हुए मैं कल आपसे मिलता हूं। पांच लेक्चर खत्म हो चुके हैं जहां पे हमने internal security की इंट्रोडक्शन के साथ साथ हिंटरलैंड टेररिज्म के बारे में भी पढ़ा है और आज हमने जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी। आने वाले दिनों में हम बात करेंगे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के बारे में, नॉर्थ ईस्ट के अंदर जो इंसर्जेंसी है उसके बारे में, साइबर टेररिज्म के क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं internal security से रिलेटेड, सोशल मीडिया से कैसे internal security को खतरा हो सकता है, जो भी internal security से रिलेटेड टॉपिक्स हैं वो अगले दस दिनों में आपको एक लेक्चर्स के द्वारा कवर कराया जाएगा। Thank you very much students. अगर कोई और सवाल है आपके दिमाग में, अगर कोई और बात है, आपको कोई सजेशंस है, कोई आपकी रिक्वायरमेंट है, तो प्लीज़ आप मुझे इसी यूट्यूब चैनल के, इसी यूट्यूब वीडियो के कमेंट्स के द्वारा लिख के ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट्स जो मैंने पढ़े थे उसमें आप बहुत सारे चाहते थे कि आप जो लेक्चर्स हैं उनके पीडीएफ आपको ज़रूरत है। वेल, आपको पीडीएफ एक टेलीग्राम ग्रुप के द्वारा डेफिनेटली अरेंज करवा दिए जाएंगे। Thank you very much students and have a very nice day. I will see you tomorrow.